हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको 365 Days, ये 2020 की इटेलियन पोलिश मूवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ इस मूवी में एक गैंग्स्टर एक लड़की को देखता है और उसके पैयर में पढ़ जाता है जब वो उसे मिल जाती है तो 365 Days के लिए उसे किड्नैप कर लेता है यहाँ पर हम देख सकते हैं, इस दो गैंग के बीच में मिटिंग चल रही है इस मूवी का हमारा जो में कारेक्टर है, इसका नाम है मसीमो यहाँ इस मिटिंग में मसीमो के फादर दो लोगों से बात कर रहे है इन दो गैंक्स्टर ने बहुत सारी लड़कों को किड्नाप कर लिया है पर उन्हें कंट्री से बहार ले जाने में इन्धे बड़ी सी प्रॉलम है यह प्रॉलम सॉल रोन के लिए मसीमो के फादर के पास वो आय हुए है मसीमो के फादर एक बड़े माफिया गैंगे बॉस है तो यह सब वो कर सकते है पर उन्हें यह सही नहीं लगता यह उन्हें मना कर देते हैं क्योंकि इनकी रूल्स के वो खिलाफ है जब मिटिंग चल रही है तब मसीमो बीच पर लॉरा को देखता है लॉरा यह हमारी में क्यारिक्टर है मसीमो उसे देख कर बहुत ही अट्रेक्टेड होता है मसीमो के फादर उसके पास आते हैं और कहते हैं कि दोनों बहुत ही घटिया लोग थे पर फिर भी हमें इनके साथ बिजनेस करना ही पड़ेगा आगे चल कर हमारी काम में ही आ सकते हैं लॉरा को देखते हुए मसीमो को उसके फादर नोटीस करते हैं मसीमो के फादर कहते हैं कि वो ब्यूटिफुल है पर फिर भी तुम्हें जरा केरफूर रहना पड़ेगा खुबसूरती तुम्हें बरबात करका छोड़ सकती है फादर मसीमो को जरा सीरेस होने के लिए कहते हैं सब बिजनेस फादर को ही समालना पड़ता है और मसीमो जादा उसमें इंटरेस ने लेता आगे चल कर मसीमो को ही सब कुछ रन करना पड़ेगा इसलिए उसे कहते हैं कि आप जरा तुम सीरेस हो जाओ यह दोनों बात ही कर रहे हैं तभी मसीमो के फादर को गोली लग जाती है यह गोली किसने चलाई थी यहां पता नहीं चलता पर इसमें मसीमो भी इंजोर्ड हो जाता है फादर की यही डेथ होती है पर मसीमो बच जाता है इसके बाद थोड़े दिन गुजर चुक है मसीमो पूरी तरह से रिकॉर हो चुका है उसके उसके अकाउंटन्स है मीटिंग चल रही है यह हम देख सकते हैं उसके अकाउंटन्स उसे कहते हैं कि आपके फादर की मर जाने के बाद उनकी सिर्फ 30% revenue आपको मिलेगी मसीमो कहता है कि मैंने तुम्हें सब कुछ पैसे दे दिये थे उससे क्या करना था यह तुम्हारी responsibility थी मुझे एमद बताओ कि मुझे सिर्फ 30% ही मिलने वाले है मसीमो पर कोई भी agree नहीं करता तो सब की फाइल मसीमो के पास है इन फाइल्स में कई लोग के affairs भी होते है मसीमो फिर कहता है कि तुम्हारी भी बड़ी company है अगर मैं सब out publicly कर दूँगा तो सब share तुम्हारे भी डूप जाएंगे और बचे-खोचे पैसों में से तुम्हारी company में buy कर लूँगा और तुम्हें fire करूँगा सब डर जाते है मसीमो कहता है कि जो भी सब पैसे है वो सब मुझे मिल जाने चाहिए और उस पर वो 10% interest भी लेने वाला है इस scene से मसीमो किस तरह का strong character है यह हमें पता चलता है इसके parallel scene में लॉरा एक marketing meeting में है लॉरा की company में एक बड़ा सा loss हुआ है उसका core कर उसे कहता है कि यह तुम्हारी वज़े से हुआ है लॉरा easily victim हो जाए इस तरह का character नहीं है वो भी यहाँ fight करती है जो fact जिस तरह से थे वो उससी तरह से कहती है उसका job जाने वाला था पर उसे वो save कर लेती है इसके बाद हम देखते है कि लॉरा अपने घर आती है उसका एक boyfriend है आज वो उसके साथ intimate होना चाती है पर उसका boyfriend कहता है कि कल हमारी fright है तुम ज़रा आज आराम कर लो इनकी relationship कही दिनों से सही नहीं चल रही इस वज़े से एक trip लेना चाते है लॉरा फिर रात में अपने आप कोई प्लीज कर लेती है नेक सिर में हम देखते है कि लॉरा और उसका boyfriend holiday के लिए आ चुके है लॉरा का boyfriend उसे dinner के लिए ले कर जाता है यहां लॉरा के friends भी है उसके लिए एक बड़ा सा toast करता है यह सब बात ही कर रहे है तब हम देखते हैं कि उनके लिए champagne की bottle आती है इन्होंने यह order नहीं की पर किसी ने उन्हें gift की है लॉरा थोड़ी दर में washroom जाती है यहां वो मसीमों से टकराती है इससे हम बोल सकते है मसीमों ने ही वो bottle उसे भीजी थी नेकसेन में हम देखते है कि नेकसुबा लॉरा अपनी friend Olga के साथ hangout करती है लॉरा का boyfriend उसे बाहर लेकर जाने वाला था पर वो अकिला ही चला गया उसकी friend उसे कहती है कि वो ऐसे कैसे कर सकता है लॉरा कहती है कि उसके life में कुछ priorities है पर उस priorities की list में कभी भी में first number पर नहीं आती है लॉरा का boyfriend उसके पास आता है लॉरा उसे confront करती है वो कहता है कि तुम्हारी heart condition है शिवाजे से ज़्यादा तुम activity नहीं कर सकती है लॉरा को सचमुच एक heart condition है लॉरा कहती है हर बार तुम हर conversation को सिर्व मेरे heart condition पर ही नहीं blame कर सकते है उस पर गुसा होकर वहाँ से बचली जाती है रात में वो अकेले shopping कर रही थी तब ही कुछ लोगों ने उसे किड़ना अप कर लिया डारिकली next रात ही उटती है वो समझ नहीं पाती कि वो कहा है आसपास देखती है सब घर डुनती है जब वो living room में आती है तब उसका बड़ा सा portrait वहाँ लगाय हुआ है यहाँ अगर मसीमो उसके पास आ जाता है लॉरा डर जाती है तुम हो कौन, यहाँ मजे क्यों रख रहे हो मसीमो कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ पर एक चीज तुम ध्यान रखना कभी भी मैं जूट नहीं बोलता अब मसीमो explain करना start करता है मसीमो कहता है कुछ मन पहले मैं तुम्हें बीच पर देखा था तुम्हें देखते ही मुझे प्यार हो गया था उसके बाद मुझे कोली लग गए और मैं हॉस्पिडल में था मैं तुम्हें ढूनना चाता था पर तुम्हें बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था उस इंसिडेंट को 2-3 साल घुजर चुके है इतने सालों तक तुम्हें अही में ढून रहा था मसीमो अपनी बिजनेस के लिए खुमता रहता है तो इसलिए लॉरा को उसने देख लिया था और उसने उसे किर्णाप कर लिया लॉरा कहती है कि मैं कोई चीज नहीं हो ऐसे तुम मुझे पा नहीं सकते है मसीमो कहता है कि हाँ मुझे पता है इसलिए मैं तुम्हें एक साल देना चाहता हो एक साल में तुम अगर मेरे पैर में नहीं पड़ी तुम्हें तुम्हें जाने दूँगा लॉरा कहती है मेरा बॉयफरेंड है मेरी लाइफ है, ऐसे कैसे मैं छोड़ सकती हूँ लॉरा के बॉइफ्रेंड का चक्कर चल रहा था उसकी सब फोटो मसीमो लॉरा को दिखाता है उसका हाट ब्रेक हो जाता है पर फिर भी वो एक करने के लिए राजी नहीं है वो रेजिस्ट करती है और मसीमो के गन अपने हाथ में ले लेती है मसीमो उसे कंट्रोल कर लेता है मसीमो कहता है हमेशा मुझे जो भी चीज़ चाहिए थी वो मैंने पा ली है मुझे कभी भी गुसा मत दिलाना वरना बहुत बुरा होगा यह लौरा से बात कर रहा था तब ही मसीमो के आदमी वहा आ जाते है एक इशू है जो उन्हें सौट ओट करना है मसीमो फिर अपने बेस्वेंट में आयो होँ में दिखता है मुवी के फास में हमने कुछ लोग देखे थे जो लड़कियों की ट्रैफिकिंग करना चाते थे मसीमो के फादर ने उन्हें मना किया था पर फिर भी ये कर रहे थे जिसने किया था उस आदमी को यहाँ पकड कर रखा है मसीमो कहते है मेरी बिजनेस से तुम कुछ चुरा लेते तो भी शायद मैं तुम्हें माफ कर देता पर तुमने जो किया है बहुत ही गलत किया है लॉरा इस जगा से भागनी की कोशिश करती है वो बाहर आती है तभी मसीमो इस आदमी को मार रहा होता है ये मर्डर देखकर उसे चक कर आ जाती है नेक सुबा जब लॉरा उठती है तब उसके पास मसीमो बेटा हुआ है उसे यहता है जो तुमने देखा तुमें नहीं देखना चाहिए था मैं तुमें अशूर करता हूँ जिसको भी मैंने मारा है वो यह डिजर्व करता था लॉरा जल्दी से इस सिचुएशन से नहीं निकल पाएगी यह उसने एक्सेवट कर लिया है वो मसीमो को कहती है कि मुझे मेरा लैपटॉप और मोबाल चाहिए मसीमो कहता है कि मुझे अच्छा आइड़ा नहीं लगता जब सही टाइम आएगा तो सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा मसीमो कहता है तुम्हारा सब सामन में यहां लाचुका हूँ मेरा आदमी डॉमनी को हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा जो भी चीज़े तुम्हें चाहिए होगी वो सब लाग कर देगा लॉरा जब लंज के लिए आती है तब उसके लिए बहुत सारी चीज़े बनवाई हुई है थोड़ी दर में मसीमो उसके पास आता है और कहता है यह आज मुझे ज़रा काम है तो तुम मेरे साथ चलोगी लॉरा कहती है तुम्हारे साथ में कही भी नहीं आने वाली मसीमो से कहता है कि तुम्हारी मरजी के खिलाफ मैं तुम्हें टज भी नहीं करूँगा अगले नेक साल तक तुम्हें मेरे साथ ही रहना है तो जल से जल तुम इस सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लो यह मेरे लिए और तुम्हारे लिए भी इजी होगा तुम्हें जो लगता है कि मैं एक मॉंस्टर हो इस तरह से मैं नहीं हो लॉरा फिर कहती है कि मुझे जल से जल मेरा लैपटॉप और मोबाइल चाहिए उसे एक डीश पसन है तो बनवाने के लिए कहती है लॉरा अब थोड़ा सा कंफरेबल होकर रात में डिनर के लिए आती है वो मसिमो से पूछती है कि अगर मैं एक साल तक यही रहने वाली हो तो तुम करते क्या हो तुम कौन हो यह तो मुझे पता होना चाहिए मसीमो कहता है कि जितना तुम्हें कम बता हो यही सही होगा पर फिर भी उससे कहता है कि मेरे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स अलग-अलग बिजनेसे से तुम मुझे as a businessman कही भी introduce करा सकती हो मसीमो फिर लॉरा के पास आता है किता है कि जंडल बनने में मुझे तुम ज़रा help करना लॉरा रात में अपने bedroom में आती है तब उसका laptop और phone उसे मिल चुका है वो अपने mother को और friends को call कर देती है उसके boyfriend के room में मसीमो ने already एक later रखवाया था जिसमें लिखा था कि लॉरा उसे हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही है इसलिए उसका boyfriend उसे नहीं डून रहा था लॉरा सबको inform करती है कि एक नई country में उसे job मिल चुका है और सबको वो जल्दी से जल मिलने के लिए आएगी लॉरा जब सोती है तो मसीमो उसके पास आकर सो जाता है सुबा होने बाद लॉरा यह notice करती है अब मसीमो की चिडाने के लिए उसके सामने ही नहाती है मसीमो ने उसे कहा है कि जब तक वो उसे allowed नहीं करेगे तब तक वो उसे touch नहीं करेगा तो उसे पूरी तरह से वो चिडाने वाली है मसीमो चिड कर उसे कहता है कि हमेशा मुझे जो चीश है ये थी मुझे मिल चुकी है तुम मुझे ज़ादा चिडाओ मत वरना तुम्हारा हाल बहुत भुरा होगा आज मसीमो जड़ा बाहर जाने वाला है तो लॉरा कभी अपनी फ्लाइट में लेकर जाता है लॉरा रजिस्ट कर रहे थी तो उसे उसने पूरी तरह से बान दिया है यहाँ इस फ्लाइट में उसे री जाने की कोशिश करता है तो फेर से हो सकता है जब तक तुम मुझे हा नहीं करोगी तब तक में तुम्हें टच नहीं करने वाला मसीमो का इंबेरस करना यही लॉरा का मीशन बन चुका है मसीमो जब अपनी प्रदर से बात कर रहा होता है तब लॉरा वहाती है बहुत ही अनपरोप्रेट तरीके से आईस्क्रीम खाती है सब लोगों के सामने फॉंटन में जाकर नहाती है मसीमो बहुत चेट जाता है रात में एक रूम में वो उसे लेकर जाता है यहाँ पर बेट से जबरदस्ती उसे बान देता है लॉरा को कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि क्या तुम मिस्स कर रही हो एक लड़की को वो अंदर बुलाता है उसके साथ इंटिमेट हो जाता है यही उसकी लॉरा को जेलस फिल कराने की एक कोशिश है थोड़ी देर में अब इने कलब में जाना है लॉरा फिर से मसीमो का इंबरस करने के लिए एक छोटी सी ड्रेस पहनती है मसीमो है देखकर फिर से चेटता है जब वो कलब में जाते है तो मसीमो के सामने एक दूसरे आदमी के साथ वो फ्लट करती है थोड़ी देर में यह आदमी उसके साथ जबरदस्ति करने लग जाता है मसीमो कुछ सा आता है इस आदमी को बहुत मारता है उसके हाथ पर एक गोली भी चला देता है मसीमो के फादर का एक फ्रेंड है जो इनके लिए काम करता है उसके फादर फिगर ही वो है मसीमो को कहते हैं कि जिस आदमी को तुमने मारा वो हमारे राइवल ग्याइंग का एक मेंबर है तुमने जो किया है इसी वज़े से अब वार स्टार्ट हो चुकी है लॉरा यह सब सुन रही थी उसे लगा कि मसीमो ने उस आदमी को मार डाला मसीमो उसे समझाता है पर कहता है यह सब तुम्हारी इकलती है इन दोनों में फाइट हो जाती है लॉरा उसे में इस याड से जम मार देती है मसीमो उसे बचा लेता है लॉरा को जब भोश आता है तो मसीमो कहता है कि मैं फिर से नहीं होने दूँगा एक बार मैंने तुम्हे खो दिया था फिर से में तुम्हें नहीं खो सकता लौरा को रियलाइज होता है कि मसीमो सचुच में उससे बहुत पैर करता है लौरा भी अब मान जाती है और यह दोनों इंटिमेट हो जाते है बहुत सारे दिन वो यही यार्ट पर बिताते है एक दिन मसीमो लौरा को कहता है कि हमें पार्टी में जाना है यह एक गाला पार्टी है, इसका मतलब है, सब लोग मास्क वहरा पहन कर डांस करने वाले है लोरा को मेकवर देने के लिए, स्पेशल आदमी बुलाये जाते है लोरा बहुत खुश होती है, रात में यह तोनों गाला में आते है बहुत ही ब्यूटिफुल डांस करते है, इन दोनों के पास एक लड़की आती है यह मसीमो की एक्स गर्ल्फरेंड है, यह मसीमो से कहती है कि लास में तुमने उसे पाही लिया है, यह लोरा को मार डालेगी, यह क्या एकर वहाँ से चली जाती है लाँ पूछती है कि यह कौन थी, मसीमो कहता है कि वह मेरी एक्स गर्डवरेंड थी लाँ पूछती है कि तुमने Eat Up कप किया, मसीमो कहता है कि जिस दिन मैंने तुम्builtछा, उसी दिन मैंने ब्रेकप कर लिया मसीमो ने दो-तीन साल तर लॉरा की फोटो अपने बेडरूम में रखी थी सबको लगता था कि लॉरा कभी भी उसे नहीं मिलेगी इसी वज़े से उसकी गर्फरेंड को भी लॉरा के बारे में पता था लॉरा अंगवर्टबल महसुस करती है और दोनों घर आ जाते है लॉरा को चेरब करने के लिए वोलका उसे बाहर लेकर जाती है यह मसाज करवाते है न्यू हेर कट करते है यह दिन बहुत अच्छा सा उपिता थे रात में जब यह पार्टी करने के लिए कलब में आते है तब लॉरा का एक्स बॉइफरेंड भी वहा है लॉरा को समझाने की कोशिश करता है वो कहता है कि तुमसे बहुत प्यार करता हो वो कहता है तुमने जो सब फोटो देखी वो सब गलत है मैं नशे में था इसी वज़े से यह सब हो गया लॉरा का पीछा करते करते हो उसके अपार्मेंट दगा जाता है लॉरा उसे जाने के लिए कहती है पर वो जाने रहा था यहाँ इस अपार्मेंट में मसीमो आल्डेडी आ चुका था लॉरा का बाइफ्रेंट यह देखकर वहाँ से चला जाता है इसके बाद यह दोनों फिर से इंटिमेट हो जाते है लॉरा अब मसीमो से कहती है कि आप मुझे एक सान नहीं चाहिए वो भी उससे पैर करती है सुबह होती है तो लॉरा नोटिस करती है कि उसके फिंगर में अल्रेडी रिंग है वो पहले सप्राइस्ट होती है पर मसीमो उसे शादी करने के लिए उससे पूछता है लॉरा भी उसे हा कहतेती है लॉरा की एक फ्रेंड की शादी है वहाँ पर वो मसीमो की भी लेकर आती है लॉरा के मदर और फादर यहाँ प्रेजेंट है लॉरा एक्चुल में पोलिश है और मसीमो इटैलियन लौरा के Mother Father को मसिमो की language नहीं पता और मसिमो को उनकी लौरा मसिमो को अपने Mother Father से introduce करवाती है फादर पोछते है कि ये करता क्या है मसिमो कहता है कि मैं गैंस्टर हूँ पर लौरा के Mother Father को ये समझ बनी आता लॉरा अब सबसे मिल चुकी है तो फिर से वो इटेली आ जाते हैं इन दोनों ने डिसाइड किया है कि इनकी शादी इसी कंट्री में होगी लॉरा नहीं चाहती कि किसी को भी पता चले कि मसीमो एक्चुल में करता क्या है इसी वज़े से अपनी वीडिंग पर किसी को भी नहीं बुलाने वाली सिर्फ उसके फ्रेंड को बता है तो उसे इन्वाइट वो करने वाली है यह सब वो मसीमो को कहती है और मसीमो भी इसके लिए एगरी करता है जब मसीमो और लॉरा बात कर रहे थे तब मसीमो का एडवाइजर भी वहा है लॉरा कहती है कि मुझे लगता है कि तुम मुझे पसंद नहीं करते यह अडवाइजर कहता है कि हाँ हम इटाइलियन से मसीमो की शादी तुम से हो यह कोई भी नहीं चाता ये कुछ परसनल नहीं है पर इससे हमारे बिजनेस पर कुछ फरक पड़ सकता है नेकसे में हम देखते हैं कि लॉरा की फ्रेंड ओलगा यहाँ आ चुकी है लॉरा अपनी फ्रेंड से कहती है कि वो प्रेगनन्ट है उसकी फ्रेंड उससे बहुत इचिट जाती है उससे कहती है कि तुम्हें रियालाइज नहीं हो रहा पर तुम्हें एक गोल्डन केज में हो तुम्हें अब ये सब सही लग सकता है पर आगे चल कर फ्यूचर में तुम्हें बहुत प्रॉल्बम आ सकते है लॉरा इन सब चीज़ों के बारे में नहीं सोचना चाते और देखते हैं मसिमो के एडवाईजर को call आता है वो बहुत ही टेंशन में है वो जल्दी भाग कर मसिमो के पास जाता है लॉरा की जान को खत्रा है यह उसे कहता है लॉरा और ओलगा दोनों गाड़ी में थी लॉरा ओलगा से कह रही थी कि वो प्रेगनेंट है यह वो मसिमो क कहने वाली हैं. इन दोनों की गाड़ी हमें टनल में जाती हुई दिखती हैं. मसीमो को अभी अभी पता चला है कि लॉरा डेंजर में है. उसे वो कॉल करने की कोशिश करता है पर और कॉल लग नहीं पाता. वोही नीचे गिर कर वो रोने लग जाता है लॉरा टनल में गई थी पर टनल के बाहर हम पुलिस की गाड़ी देखते हैं यानि कि लॉरा को कुछ हो चुका है यहीं मुवी एंड कर देते हैं एक्ट्वल में एक बुक सीरीज है जिसमें तीन बुक्स है नेक्स्ट पार्ट की शुटिंग स्टार्ट हो गई तो आप कमेंट में लिख सकते हो मैं एक शॉट वीडियो उस पर बना कर डाल सकता हूं आज का वीडियो हम यही कदम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हो तो फ्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल नोटिविशन आइकोन दबाने में मत भूलिए फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुझे के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिए